हेलो फ्रेंड्स, मैं station master K R Saini K R education पे आप सभी का स्वागत करता हूँ। फ्रेंड्स, अपनी जो डाउट क्लियर की जो सीरीज चल रही है उसमें अपना आगे बढ़ते हुए आज फिर से आपके कुछ मैंने कॉमन डाउट्स यहाँ पे उठाए हैं और उन पे जो है अपन वन बाय वन डिटेल से चर्चा करेंगे। तो ये जो वीडियो है आप लोगों के लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है, तो इस वीडियो को जो है लास्ट तक जरूर देखें। साथ ही जो भी लोग चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको मिलते रहे। और दोस्तों, आप सभी को बताना चाहूँगा कि हमारा एक telegram channel है, उसमें काफ़ी सारे सिलेक्टेड station master है, तो काफ़ी डिटेल में वहाँ पर डिस्कस होता है। तो आपको किसी भी टाइप का कोई डाउट्स हो तो हमारा telegram channel जरूर ज्वाइन करें, उसका लिंक आपको जो है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहाँ आपके जो है किसी भी टाइप टाइप का आपका डाउट्स होगा तो उसका सोल्यूशन आपको मिल जाएगा। तो सबसे पहले अपन बात करते हैं आपके डाउट नंबर फर्स्ट की। तो इस पर बहुत सारे कमेंट आ रखे थे कि मेडिकल के छः महीने बाद तक Joining नहीं दे तो क्या मेडिकल दोबारा होगा क्या। तो देखो, यहाँ पे कई किसी किसी जोन से बहुत सारे कैंडिडेट है station master में, तो वहाँ पे सभी की जो training पॉसिबल नहीं है जल्दी करवाना, तो वहाँ पे जो है बैच के अंदर उनकी जो है अलग-अलग बैच में उनकी training कंप्लीट होगी। तो यहाँ पे जब फर्स्ट बैच की training कंप्लीट हो जाएगी तो उसके बाद सेकंड बैच जाएगा। इस प्रकार जो है इनको training में जो है थोड़ा ज़्यादा टाइम लग जाएगा। तो इस ये एक संशय बना हुआ है बच्चों में कि जो है अगर हमारी जो Joining अगर छः महीने तक नहीं आती है तो क्या हमारा मेडिकल दोबारा देना होगा क्या। और काफ़ी सारे यूट्यूब चैनल वगैरह भी, भी ये बता रखा है कि अगर आपकी छः महीने तक Joining नहीं होती है तो आपका जो है मेडिकल दोबारा होगा। लेकिन मैं आप सभी को यहाँ पे बताना चाहूँगा कि आपका जो है मेडिकल यहाँ पे दोबारा नहीं होगा। railway आपका जो मेडिकल करवाती है उसकी वैधता है चार साल, यानी चार साल के अंदर अंदर आपका कोई दूसरा मेडिकल नहीं होगा और चार साल के बाद ही जो आपका मेडिकल होगा यहाँ पे। तो और साथ ही यहाँ पे मैंने अपने साथी station मास्टरों से भी इस बारे में काफ़ी डिटेल से चर्चा की है, तो सबसे यही बात निकल के आई है कि आपका जो मेडिकल होगा ये यहाँ पे दोबारा नहीं होगा और दोबारा जो होगा वो चार साल के बाद ही होगा। तो इसमें आपको डरने वाली कोई आवश्यकता नहीं है। आपको Joining चाहे छः महीने बाद दे या साल भर बाद में दे, आपका मेडिकल यहाँ पे दोबारा नहीं होगा। और कई बच्चे तो यहाँ तक भी डर रहे थे कि सर मान लो या हमें किसी ने ऐसा बताया कि हम मेडिकल में फेल हो गए तो हमें जॉब से निकाल दिया जाएगा, ऐसे मतलब कोई उल्टी सीधी बातें बहुत सारी। तो आप बिल्कुल भी ऐसे किसी भी चीज़ को लेकर मिसगाइड ना हो, आपको कोई जॉब से नहीं निकाल सकता, आपका कोई मेडिकल यहाँ पे नहीं होगा। तो आप एक एकदम निश्चित रहिए। इस बारे में मैंने यहाँ पे अपने साथी station master से बात की है, तो उन्होंने बताया कि 2012 के बैच के हैं वो। तो 2012 में जब उनका training स्टार्ट हो गई थी तो ड्यूरिंग training उनका एक्सीडेंट हो गया था और पैर में जो है काफ़ी फ्रैक्चर भी आए थे, तो एडमिट वगैरह रहे थे। तो उन्होंने जो है training छोड़ दी थी 2012 में और फिर उन्होंने दोबारा शुरू से 2013 में training स्टार्ट की थी। तो 2013 में जब उन्होंने training की और 2012 की उनकी Joining थी, तो देखो कितना गैप लग गया उनकी training होने में, तो छः महीने से भी ज़्यादा टाइम हो गया था, फिर भी उनका जो है यहाँ पे मेडिकल दोबारा नहीं हुआ। और साथ ही उनके तो फ्रैक्चर भी था पैर में, फिर भी उनका मेडिकल दोबारा नहीं हुआ। तो आपका भी यहाँ पे कोई दोबारा मेडिकल नहीं होगा किसी भी टाइप से, तो आप एकदम निश्चिंत रहिए। आपका यहाँ पे जो मेडिकल होगा, पहला मेडिकल एक बार तो इनिशियल आपका हो गया, इसके बाद में जो चार साल बाद ही आपका जो है मेडिकल होगा। और उसमें भी आपके अगर कोई छोटी मोटी दिक्कत पाई जाती है या किसी भी टाइप की दिक्कत पाई जाती है तो उसमें भी आपको जॉब जॉब से नहीं निकाला जाएगा। हो सकता है अगर बहुत ज़्यादा गंभीर समस्या आपके तो आपको डिकेटराइज करके दूसरी पोस्ट दे दी जाएगी, लेकिन मेरे को नहीं लगता कि चार साल में ऐसी कोई नौबत आएगी कि किसी को डिकेटराइज होने की। फिर भी कभी कभार हो जाता है, जैसे हमारे साथ ही एक station master थे रौनक ढाका जी, तो उनके बाईपास सर्जरी हुई थी, तो इसलिए उनको इनिशियली हमारा फर्स्ट मेडिकल होने से पहले पहले उनको जो है डिकेटराइज कर दिया गया और उनको जो है अपने डी आर ऑफिस में ही क्लर्क की जॉब वहाँ पे दे दी गई, ओ एस की जॉब। तो इस प्रकार हो सकता है, लेकिन आपको यहाँ पे जॉब से कोई नहीं निकालेगा। इसके बाद में बात करते हैं एसएम से जेई और एसएससी कैसे बने। तो जैसे कि मैंने बताया था कल कि अगर किसी के पास बी फार्मा की डिग्री होती है तो वो फार्मासिस्ट बन सकता है। तो उसी के ऊपर एक भाई ने कमेंट किया है कि सर अगर इसी प्रकार अगर बी फार्मा की डिग्री होने से फार्मासिस्ट बन सकते हैं तो क्या इंजीनियरिंग की डिग्री होने से हम जेई और एसएससी बन सकते हैं क्या? तो देखो यहाँ पे जो जेई का ग्रेड पे होता है ना बयालीस सौ जी पी होता है और station master का भी ग्रेड पे बयालीस सौ ही होता है और यहाँ पे एसएससी का ग्रेड पे रहेगा छियालीस सौ। लेकिन आप सभी को मैं बता देना चाहता हूँ कि यहाँ पे railway के अंदर एसएससी की डायरेक्ट रिक्रूटमेंट कोई नहीं होता है, डायरेक्ट एसएससी की भर्ती नहीं होती है। एसएससी तक पहुँचने के लिए आपको सबसे पहले जेई की ही पोस्ट पे आना होगा और आप सभी को पता है कि station master भी बयालीस सौ ग्रेड पे का है और जेई भी बयालीस सौ ग्रेड पे का है। तो यहाँ पे सेम डिपार्टमेंट में नहीं जा सकते, सेम ग्रेड पे के अंदर डिपार्टमेंटल एग्जाम नहीं दे सकते हैं। तो और वैसे भी जो है आप station master से जेई के लिए नहीं जा सकते क्योंकि दोनों का जो है ग्रेड पे यहाँ पे सेम है। और एस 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 सी की जो वैकेंसी है वो डायरेक्ट नहीं आती, एस एस सी पे तक जाने के लिए पहले आपको जेई बनना होगा। तो इस प्रकार यहाँ पे जो है station master से आप जेई और एसएससी नहीं बन सकते हो। अगर आपको एस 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 ई और जेई बनना है तो आपको फिर डायरेक्ट जो है आपके RRB के जो एग्ज़ाम लगते हैं वो एग्ज़ाम आपको यहाँ पे देने होंगे। इसके बाद बात करते हैं क्या न्यू एसएम को training के बाद फर्स्ट पोस्टिंग जंक्शन station मिल सकती है क्या? तो बिल्कुल मिल सकती है, क्योंकि मैं इतना दावे के साथ इसलिए बोल सकता हूँ क्योंकि मुझे मिली है। जब हम training कर रहे थे तो हमें भी ऐसा ही बताया गया था कि आपको जो है पहले छोटे station पे ड्यूटी करवाई जाएगी, उसके बाद में आपको जो है जंक्शन station कुछ पाँच या दस साल के सर्विस के बाद में आपको जंक्शन station दिया जाएगा। जबकि हमारे साथ ऐसा नहीं हुआ। हमारे बैच के कई जो एस एम कैंडिडेट थे उनको फर्स्ट पोस्टिंग ही जंक्शन station मिला था और हमारे बैच में से जो गंगानगर जंक्शन मिला था वो मेरे को और एक मेरा साथी है सुमित बंसीवाल, हम दोनों को यहाँ पे station मिला था। तो आपको भी जो है बड़ा station मिल सकता है, जंक्शन station मिल सकता है, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आपका first posting place junction station हो सकता है। इसके बाद हम बात करते हैं railway कर्मचारी बिना टिकट यात्रा कर सकता है क्या? तो देखो कोई भी railway कर्मचारी बिना टिकट यात्रा नहीं कर सकता। अगर बिना टिकट यात्रा करता हुआ पाया गया तो वो जो है आपके अवैध यात्री माना जाएगा। यहाँ पे जो है railway आपको पास और पीटीओ की सुविधा दी गई है। आप अपना पास लो, पीटीओ लो, जो ऑनलाइन मिलेगा आपको, उससे आप रिजर्वेशन कराओ, उसके बाद आप कहीं भी यात्रा करो। वो एक अलग बात है कि आप स्टाफ के नाम से जो है जनरल डिब्बों में या किसी भी, भी टीटी से बात करके कोऑपरेशन, एक कोऑपरेशन वाली बात है, बाकी आप ऑथराइज नहीं हो बिना टिकट यात्रा करने के लिए। वो एक अलग बात है कि railway स्टाफ के नाम से जो आपको ओबलाइज कर देता है टीटी जी, एक अलग बात है, बाकी यहाँ पे आप अधिकृत नहीं हो बिना टिकट यात्रा करने के। और एक भाई ने ये भी पूछ रखा था कि सर हमारा जो सुविधा पास होता है उस पर हमें कंफर्म सीट मिलेगी क्या? तो देखो सुविधा पास पे आपको कंफर्म सीट मिले या नहीं मिले इसकी कोई गारंटी नहीं है। अगर सीट अवेलेबल होगी तो आपको सीट मिल जाएगी, अगर सीट अवेलेबल नहीं है तो आपको नहीं मिलेगी। जैसे जनरल पैसेंजर को सीट अलॉट होती है वैसे ही आपको सुविधा पास भी आपकी सीट अलॉट होगी। और सुविधा पास एकदम फ्री होता है। आप इंडिया में कहीं भी कश्मीर टू कन्याकुमारी तक का एक पास के अंदर आप एक सेट, मतलब एक सेट के अंदर आपका आना और जाना होता है, तो आपको पाँच साल तक तो एक ही सेट मिलेगा। उसके बाद में आपको तीन फ्री पास मिलेंगे और चार जो पीटीओ मिलते हैं उसमें आपका वन थर्ड किराया लगता है। तो ये सारी कुछ जो है आपके पास पीटीओ की, इस पर मैंने डिटेल से एक वीडियो बना रखा है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आपको कब कब कितने पास मिलेंगे और कौन सी क्लास के आपको यहाँ पे पास मिलेंगे, अलग अलग ग्रेड पे के हिसाब से अलग अलग पास आपको मिलेंगे, फर्स्ट एसी, सेकंड एसी और थर्ड एसी के। चलो इसके बाद बात करते हैं अपन, क्या मुझे होम डिवीज़न मिल सकता है क्या यदि मेरा होम डिवीज़न मेरे जोन में नहीं आता। अब देखो आ, कुछ दोस्तों ने यहाँ पे कमेंट कर रखे थे कि सर हमारे पेरेंट्स की हेल्थ प्रॉब्लम है तो क्या हम अप्लाई कर सकते हैं क्या हमारे होम डिवीज़न के लिए, और जो हमारा होम डिवीज़न जो पड़ता है हमारे जिस जोन में हमने अप्लाई कर रखा है उस जोन में नहीं आता है। तो देखो इस केस में जो है आपको आपका होम डिवीज़न नहीं मिल सकता, क्योंकि आपका जो होम डिवीज़न है उस जोन में ही नहीं आ रहा है जिस जोन से आपने अप्लाई किया है। अगर आपका जो है होम डिवीज़न आपके जिस जोन से आप अप्लाई किए उसी में पड़ता तो फिर भी आप जो है इसके लिए अप्लाई कर सकते थे और इस पे जो है विचार भी किया जा सकता था, लेकिन आपका जोन अलग है और आपका होम डिवीज़न अलग है, तो इस केस में आपको होम डिवीज़न बिल्कुल भी नहीं मिल सकता, चाहे आपके कोई भी हेल्थ इश्यू हो, फादर मदर की हेल्थ इश्यू हो, किसी भी केस में आपको होम डिवीज़न नहीं मिल सकता। एक बार तो आपका जो जोन है उसी के अंदर आपको कहीं Joining करना होगा, उसके बाद वो आगे की बातें ट्रांसफ़र वगैरह की। इसके बाद में बात करते हैं अपन एसएम की लेटेस्ट in hand salary क्या होगी। तो देखो station master की in hand salary जो होगी यहाँ पे जैसे training में अलग होगी और आपके training के बाद में अलग होगी, क्योंकि training में जो मिलता है आपको बेसिक प्लस डीए ही मिलेगा। तो बेसिक आपका जो है पैंतीस हज़ार चार सौ रहेगा और प्लस डीए यहाँ पे अड़तीस परसेंट है, तो अड़तीस परसेंट इसका तेरह हज़ार चार सौ बावन रुपये हो जाएगा। तो ये ही आपको जो है training में मिलने वाला है, इसके अलावा आपको कुछ भी नहीं मिलेगा। तो ये आपका लगभग अड़तालीस हज़ार आठ सौ के करीब आपका ये बनेगा, यानी कि अपन जो है अप्रोक्स इसको फोर्टी नाइन के के करीब मान सकते हैं। अब दोस्तों इसमें से जो है आपका दस परसेंट आपका एन पी एस की कटौती भी होगी ड्यूरिंग training, तो आप लगभग इसमें से आप पाँच हज़ार की कटौती मान सकते हो। इसके बाद में आपके बचते हैं फिर fifty four forty four thousand, यानी आपको जो है in hand salary यहाँ से मिलेगी चौवालीस हज़ार रुपये training के अंदर। अब आफ्टर training की बात करें तो आफ्टर training जो है आपका बेसिक तो वही रहेगा पैंतीस हज़ार चार सौ, डी आपका तेरह हज़ार चार सौ बावन रहेगा। यहाँ पे आपको जो है तीन हज़ार एक सौ छियासी, अगर आपको जेड क्लास सिटी के अंदर क्वार्टर जेड क्लास सिटी अगर मिलती है तो वहाँ पे अगर आपको क्वार्टर नहीं मिलता है तो आपको एच आर ए मिलेगा, नौ परसेंट रहेगा। और अगर वाई क्लास सिटी है तो अट्ठारह परसेंट रहेगा, जेड क्लास और एक्स क्लास है तो आपके सत्ताईस परसेंट रहेगा। तो मैं यहाँ पे आपके जेड क्लास लेके चल रहा हूँ और यहाँ पे आपके चौबीस सौ के करीब जो है आपको मिलेगा यहाँ पे टी ए। तो ये कुछ सारी आपकी Salary वहाँ पे बनने वाली है। और साथ ही इसमें अपन नाइट अलाउंस भी जोड़ सकते हैं तीन से चार हज़ार रुपये। तो ये आपकी यहाँ पे Salary बन जाएगी लगभग आपके सत्तावन अट्ठावन हज़ार के करीब आपकी यहाँ पे Salary बनेगी। अब इसमें से वही दस परसेंट आपकी एन पी एस कटौती हो जाएगी, जो कि बेसिक प्लस डी ए का होता है, तो वो पाँच हज़ार अपने काट लेते हैं इसमें से, तो आपकी in hand Salary यहाँ पे बनने वाली है fifty three to fifty four K. ये मैंने आपको सीधी सीधी Salary बताई है, इसमें ना आपका ओ टी है ना आपका इसमें टी ए है। अगर आप ओ टी और टी ए बराबर करते हो तो बीस हज़ार यहाँ पे मैं कम से कम ओ टी और टी ए का मान सकता हूँ, तो आपकी जो है यहाँ पे सेवेंटी फाइव के के करीब आपकी जो है Salary बन जाएगी। बात करते हैं Salary कब से स्टार्ट होगी। तो देखो यहाँ पे कुछ दोस्त बोल रहे हैं कि सर Salary जो है Joining करते ही स्टार्ट हो जाएगी क्या? तो देखो ऐसा नहीं है, आप Joining करते आपकी Salary स्टार्ट नहीं होगी। हाँ, आप जिस दिन training में एंट्री कर लोगे, मतलब जिस दिन से आपकी training स्टार्ट हो जाएगी उसी दिन से आपकी जो है Salary स्टार्ट हो जाएगी। आपका जो भी बेसिक प्लस डी रहेगा उसके अकॉर्डिंग आपकी वहाँ पर Salary मिलेगी। और सभी की जो है, जैसे कि चाहे TRAIN MANAGER हो, सीनियर CCTC हो या आपके एनटीपीसी की कोई सी भी जॉब हो, ग्रुप डी की कोई सी भी जॉब है, जब आप training पे पहुँच जाते हो, training आपकी स्टार्ट हो जाती है, जब से ही आपकी Salary स्टार्ट होती है, Joining से आपकी Salary स्टार्ट नहीं होती है। बाद बात करते हैं क्या कॉमर्शियल डिपार्टमेंट में भी जोन चेंज करने के लिए रिक्वेस्ट 10 साल बाद लगती है क्या? तो देखो कल मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने बताया था कि जोन चेंज करने के लिए आपको जो है क्या क्या प्रोसेस होती है, किस किस टाइप के ट्रांसफ़र वगैरह होते हैं, तो आप वो वीडियो देख सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन दे दूंगा। बाकी आपको यहाँ पे कोई सी भी टाइप की जॉब है, चाहे आपकी ग्रुप डी की जॉब है, चाहे आपकी TRAIN MANAGER की है, एनटीपीसी की कोई सी भी जॉब है आपकी, आप अगर जोन चेंज कर रहे हो तो आपको जो है, अगर आप ऑन रिक्वेस्ट आना चाहते हो जोन चेंज करके, तो आपको 10 साल की सर्विस जिस जोन में आप भर्ती हुए उसमें आपको करना ही होगा। ये 10 साल की बाउंडेशन आपकी हर जॉब के लिए रहेगी यदि आप ऑन रिक्वेस्ट ट्रांसफ़र लगाते हो तो। तो ऑन रिक्वेस्ट ट्रांसफ़र आप जो है 10 साल की सर्विस के बाद ही लगा सकते हो। बाकी स्पाउस बेस्ड ट्रांसफ़र और म्यूचुअल ट्रांसफ़र के लिए जो है आपके ऐसी कोई बाउंडेशन नहीं होती है, वो आप आपकी जो पोस्टिंग हो जाएगी उसके नेक्स्ट डे भी लगा सकते हो। इसके बाद बात करते हैं training में क्लॉथ यानी कपड़े खुद को वॉश करने होंगे क्या? तो देखो वहाँ पे आपकी सुविधा के अकॉर्डिंग आप खुद भी क्लॉथ वॉश कर सकते हो, सारी कुछ फैसिलिटीज़ होती है। और वहाँ पे जो है धोबी भी आते हैं, आप उनको भी कपड़े दे सकते हो, जैसे कि आपकी 2-3 ड्रेस रहेगी तो या सैटरडे संडे आप उनको दे सकते हो, सैटरडे को शाम को, तो मंडे को सुबह आपको वापस धो के प्रेस करके दे जाएंगे। तो आपको वहाँ कपड़े भी नहीं धोने पड़ेंगे और आपको इसके लिए जो है आपको पे करना होगा, तो आपकी सुविधा के अकॉर्डिंग आप देख सकते हो, वहाँ पे सभी जे डी I T के अंदर ये फैसिलिटी मिल जाएगी। तो अगर किसी को कपड़े नहीं धोना तो कपड़े वहाँ पे धुलवा भी सकता है। इसके बाद बात करते हैं एस एम से ss बनने में कितना टाइम लग जाता है। तो देखो कम से कम ss से एस एम बनने में आप कम से कम 8 से 10 साल तो मान के ही चलो, क्योंकि इसमें ऐसा होता है ये थोड़ा कम ज़्यादा हो सकता है। जैसे कि किसी किसी डिवीज़न में, जैसे बीकानेर डिवीज़न की बात करूँ तो यहाँ पे Promotion थोड़े जल्दी हो जाते हैं, जयपुर डिवीज़न में भीड़ थोड़ी ज़्यादा है, वहाँ पे ज़्यादा station master है, तो वहाँ पे जो है आपका Promotion थोड़ा टाइम लग सकता है। और कैटेगरी का भी यहाँ पे फ़र्क पड़ता है, जैसे एस सी एस टी वाले हैं तो उनका एक दो साल आप पहले मान सकते हो ओ बी सी और जनरल वालों से। तो यहाँ कम से कम आपको जो है आठ से दस साल तो मेरे हिसाब से लग ही जाएंगे एस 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 एम से एस एस बनने में। और यहाँ पे एक दो साल ऊपर नीचे हो सकते हैं, वो आपके अलग अलग डिवीज़न पे डिपेंड करेगा। तो इस प्रकार जो है आप एस एम से एस एस बन सकते हो। तो आई होप ये वीडियो जो है आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। Thank you.